एक ओमलेट हम अक्सर बनाया करते हैं लेकिन थोरे से चेंजर्ज के साथ आप उसे और भी ज्यादा टेंटिंग और हेल्दी बना सकते हैं अज हम बनायेंगे एक चीज ओमलेट जिसमें काफी सारी सबजों का इस्तमाल करेंगे इसमें चीज होने के कारण बच्चे भी बड़ी आसानी से खा लेते हैं तो बहुत ही हेल्दी और अच्छा उप्चन है ब्रेकफास्ट के लिए आप इसे स्लैक्स में भी सर्व कर सकते हैं तो रेसिपी को पूरा जरूर देखिए का और पसंद आए तो प्लीस लाइक करना बिल्कुल ना भूले इसके लिए मैंने चार अंडे लिए हैं दो लोगों के लिए मैं बना रही हूँ तो उसी के कॉर्णिंग बागी सारे इंगिडेंस मैजर की हैं अंडो को तोरके हमें एक मिक्सिंग बॉल में एट कर देंगे और उसे अच्छी तरह से हमें विस्क कर लेना है आप चाहें तो फोक से भी ये काम कर सकते हैं इसे तब तक मिलाईए जब तक की एक यॉक पूरी तरह से मिल ना जाए तो हार्डली आपको आधे मिनट का समय लगेगा इसे मिलाने में तो यहाँ पर देखिए ची तरह से मिक्स कर लिया है मैंने तो जैसे ये मिल जाए उसके बाद हम इसमें बागी की चीज़े आट करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पर हम डालेंगे इसमें 2 टेबल स्पून के लगबग दूद दूद डालें से ओमलेट काफी फ्लप भी बनते हैं और सॉप्ट बनते हैं तो ज़रूर एट कीजेगा अब डालेंगे ब्लैक पेपर पॉडर एक चोटाई चोटी चममच की लगबग इसके साथ ही यहाँ पर नमक एट कर देंगे नमक थुरा ध्यान से डालिएगा क्योंकि चीज में भी नमक होता है और हम इसे बटर में बना रहे हैं जो की सॉल्टेड है तो उसको ध्यान में रखते हुए यहाँ पे नमक एट कीजेए मिला लेंगे सबको अब बारियात यह सबजियों को एट करने की तो यहाँ पे मैंने बारी कटावा गाजर, शिमला मिर्च और प्याज लिया है आप चाहे तो इसमें बारी कटावा टमाटर और मश्रूम भी आट कर सकते हैं सबको हम एक के मिक्शर में आट कर देंगे और इस स्टेज पे आप जाएं तो इसमें बारी कटिवी धन्या की पत्ती, हरी मिर्च भी आट कर सकते हैं तो काफी सारे वेरियर्शन्स आप इसमें ट्राइ कर सकते हैं सबको मिला लेंगे अच्छी तरह से और यहाँ पे आपको मैं इसकी कंसिस्टेंसी दिखाती हूँ दूर डालने के कारण यह थोरी सी पतली होती है यह देखे तो यहाँ पे हमारा एक मिक्शर बिल्कुल तयार है ओमलेट बनाने के लिए तो अब हम बनाना शुरू करेंगे तो इसके लिए एक पैन गरम किया मैंने गैस का फिल्म लो कर दीजिए एड करेंगे इसमें दू चमच के लगपक बटर आप इसे देल में भी बना सकते हैं तब भी यह बहुत टेस्टी बनेंगे बटर को हलका सा मेल्ट कर लीजिए पूरी तरह से नहीं नहीं तो वो जलने लगता है और मिक्शर पोर करने से पहले उसे एक वार इस तरह से ज़रूर मिला लीजिए नहीं तो ब्लैक पेपर पॉडर नीचे में बैठ जाता है तो यहाँ पे इसे हम ढाल देंगे पैन में और इसे लबबक 10 सकेंड तक पकने दीजिए अब यहाँ पे हम स्पैचुला से इसे थोड़ा थोड़ा आगे की तरह बढ़ाएंगे तो पीछे जो स्पैस बनेगा उसमें फिर से एक मिस जड़ा जाता है तो इस प्रोसेस को करने से आप देखेंगे कि इसमें लेयर्स बनती है और इस तरह ओमलेट बनाने से वो काफी थिक बनती है तो यह बहुत अच्छा टिप है आप इसे फॉलो कर सकते हैं कुछ दिर के बाद फिर से वही प्रोसेस हम रिपीट करेंगे यह देखे और आप बीच में देख सकते हैं कितनी सारी लेयर्स बन रही है यह देखे और जहाँ जहाँ स्पेस से वहाँ पे एग मिक्सचर इस तरह से आ जाती है तो लगभग आदे मिनट के बाद आप देखेंगे कि यह नीचे से सेट हो जाएगा तब आप इस प्रॉसेस को करना बंद कर दीजे और जो लेयर्स बनती हैं उसे इवनली स्प्रेट कर दीजे तो लगभग एक मिनट के बाद यहाँ पे देखे अब जो हम स्पेस बना रहे हैं उसमें एग मिक्सचर नहीं आ रहा है यानि कि वो नीचे से सेट हो चुका है तो अब इस प्रॉसेस को हम नहीं करेंगे अब इसे पकने देते हैं तो लगभग आदे मिनट के बाद यहाँ पे नीचे सेने चेक कि आप देख सकते हैं बहुत अच्छा कलरा है और यह पक चुका है अब हम इसे फ्लिप करेंगे तो यहाँ साइट्स को थोड़ा सा लग कर लेते हैं और यह देखिए अब फ्लिप करने के लिए आप स्पून से भी इसे फ्लिप कर सकते हैं लेकिन यह प्रॉसेस मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है तो एक प्लेट रखने के बाद मैंने उसे फ्लिप किया अब वापस से पैन में अट कर दूँगी तो थोड़ा सा यह हैवी हो जाता है तो इसके लिए स्पैचुला से तूटने का ड़रत है तो इसके लिए मैंने इस तरह का प्रॉसेस इस्तेमाल किया है अगर आप स्पैचुला से फिलिप करना चाहें तो बिल्कुल कीजिए अब वापस चीज से पैन में रख देते हैं इस तरह से गैस का फ्लेम बिल्कुल लो डखना है यहाँ पे भी अब हम इसमें चीज स्प्रेट करेंगे तो इसके लिए यहाँ पे मैंने मॉजरेला चीज लिए अब कोई भी प्रोसेस चीज इसमें इसमें स्वाल कर सकते हैं आप चाहें तो चीज स्लाइस भी इसमें आड़ कर सकते हैं या फिर इस तरह से ब्रिक जो मिलता है लगवग आधिमनेट के लिए हम इसे लो फ्लेम पे एक साइट पकने देंगे और फिर से फिलिप करेंगे तो यहाँ पे देखे आधिमनेट हो चुका है तो अब हम इसे फिलिप कर देते हैं अब इसे मैं काट के दिखाती हूँ, तो यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं कि अंदर से चीज मेल्ट हुआ है की नहीं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से चीज मेल्ट हुचुका है, कितना कलर्फुल लग रहा है, और मैं आपको नस्दीक से इसका कर सकते हैं, तो वो जो टिप हमने फालो की थी, उसे जरूर फालो कीजिएगा, इस तरह से आप ओमलेट बनाएए, आपके बच्चों को भी बहुत पसंद आएगी, इसे करमागरम सर्ब कीजिए, तो इस रेसिपी को बिल्कुल इसे तरह से जरूर ट्राइक कीजिएगा, उ THIS सकते हुआ कीजिएगागी!